स्टूडेंट्स, जैसे कि आप देख पा रहे हैं 8.1 एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन नंबर थर्ड का एच है, तो इसका हम solution देख रहे हैं। क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है two plus three, two plus P by three minus P minus six by five plus two P minus one by fifteen equal to six. अब जैसे कि हम जानते हैं स्टूडेंट्स कि हर बार जब इस तरह से बाई में नंबर आ जाते हैं तो हम इसको एलसीएम लेकर के और सभी टर्म्स में मल्टीप्लाई करने से ये रिमूव हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, थ्री, फाइव और फिफ्टीन का एलसीएम जो होता है स्टूडेंट फिफ्टीन होता है, तो फिफ्टीन से हम बोथ साइड मल्टीप्लाई कर देंगे। तो स्टूडेंट्स जो भी चीज़ें हैं उन्हें ब्रैकेट में रखते हुए सबके बगल में फिफ्टीन से मल्टीप्लाई आप यूज करते हुए इस तरह से, जैसे कि आप वीडियो को देख पा रहे हैं, ऐसे आप राइट कर लेंगे सभी टर्म्स के साथ। अब जो भी नीचे यहाँ पे डिनोमिनेटर लगे हुए हैं उसको फिफ्टीन से कट करते हुए रिस्पेक्टिवली जो जो नंबर्स आ रहे हैं आप वीडियो के रिकॉर्डिंग ऐसे आप लिखते जाएंगे। और यहाँ पे सिक्स इंटू फिफ्टीन का आपका नाइन्टी हो जाएगा। बाकी जगहों पर फिफ्टीन से फिफ्टीन कट जाएगा। यहाँ पे same as it is two P minus one, यहाँ से फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री से आप थ्री मल्टीप्लाई दिस ऑल, और थ्री फाइव ज़ा अगेन आ जाएगा यहाँ पे फाइव और ये आपका two plus P. Students bracket open करेंगे, ये दो टर्म्स यहाँ से निकलेगा और माइनस थ्री से इस ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये माइनस थ्री पी और माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, थ्री सिक्स एटीन आ जाएगा, plus two P plus one, ये तो एज इट इज़ है क्योंकि यहाँ से फिफ्टीन से फिफ्टीन कट गया था तो पहले से ही ये ओपन हो चुका है, नाइन्टी आपका एज इट इज़ है। अब ये पी और ये पी और ये पी, ये तीन पी हैं। ये पहले आप अलजेब्रिक टर्म्स को देख लेते हैं, ये इसमें कौन सा पॉजिटिव है, फाइव पी और टू पी, तो मिलकर के सेवन पी हो गया। इसमें से थ्री पी निगेटिव है, ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो सेवन पी पॉजिटिव है तो आंसर पॉजिटिव में आएगा। पहले साइन चेक किया करिए, फिर सेवन पी में से थ्री पी को माइनस कर दीजिए, फोर पी आएगा। इसके बाद यहाँ पे टेन, एटीन और माइनस वन, तो टेन और एटीन को ऐड कर लीजिए ट्वेंटी एट और माइनस वन कर लीजिए ट्वेंटी सेवन और इक्वल टू नाइन्टी, ये एज इट इज़ रहेगा। इसके बाद स्टूडेंट्स आपका ये four P minus twenty seven को आप जो है वो राइट डायरेक्शन में भेजेंगे तो यहाँ पे नाइन्टी से ये माइनस हो जाएगा क्योंकि ये पॉजिटिव है, यहाँ पे प्लस ट्वेंटी सेवन था। अब यहाँ पे इसका डिफरेंस आ जाएगा सिक्सटी थ्री, अब p equal to sixty three by four. तो आप इसको जब भी मिक्स में कन्वर्ट करेंगे तो फिफ्टीन टाइम, क्योंकि फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी होता है और थ्री रिमाइंडर बचता है, तो रिमाइंडर को आप ऊपर रख लीजिएगा, बाई फोर जो एज इट इज़ है वो यही रहेगा। और ये फिफ्टीन टाइम से सिक्सटी आता है तो फिफ्टीन जो है वो आपका एज ए इंटीग्रल पार्ट हो जाएगा, तो fifteen integral three by four इसका आंसर हो जाएगा। Thank you for watching video.